आप सभी को नमस्कार, मैं DR R P Singh योग विशेषज्ञ आपका हृदय से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम आपको बताएंगे anulom vilom pranayama करने का सही और साइंटिफिक तरीका, सांस लेने और छोड़ने का सही अनुपात और anulom vilom pranayama ke labh. तो जिन लोगों ने अभी तक हमारा channel subscribe नहीं किया है, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि सभी लोग इसका लाभ ले सकें। तो आप जान लीजिए, anulom vilom pranayama को नाड़ी शोधन प्राणायाम भी कहा जाता है। anulom vilom pranayama सर्दी, जुकाम, दमा और एलर्जी की बीमारी को ठीक करता है। anulom vilom pranayama मेमोरी और इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। यह शरीर के सभी नाड़ियों को शुद्ध और निरोग करता है। यह तनाव और चिंता को कम करता है। हमारे दीर्घायु जीवन जीने के लिए सबसे महत्वपूर्ण प्राणायाम है। तो जिन लोगों को लंबा जीवन जीना है, दीर्घायु जीवन जीना है, वो हमारे द्वारा बताए गए विधि के अनुसार यदि हमारे तीन प्राणायाम को जो पिछले वीडियो में भी बताए हैं उसको यदि नियमित करते हैं तो आपका जीवन लंबा और दीर्घायु होगा। आप भस्त्रिका, कपालभाति और अनुलोम विलोम जिस विधि से बताए हैं उसको आपको नियमित करना होगा। तीस से चालीस मिनट का समय निकालिए, आप एकदम स्वस्थ और निरोग रहेंगे। तो अब आप जान लीजिए anulom vilom pranayama करने का अभ्यास विधि। सर्वप्रथम आप किसी आरामदायक स्थिति में बैठ जाइए, सुखासन या पद्मासन में, जिस स्थिति में आपको सबसे ज़्यादा सुख की अनुभूति प्राप्त होती है। आप अपने बाएं हथेली को ज्ञान मुद्रा की स्थिति में बनाकर बाएं घुटने पर रख दीजिए और अपनी आंखों को बंद कर लीजिए और एक लंबी गहरी सांस लीजिए और अपने शरीर को एकदम शिथिल, एकदम रिलैक्स कर लीजिए। अब दाहिनी हथेली की तर्जनी और मध्यमा को मोड़ लीजिए और अंगूठे को दाहिने नासिका पर रख दीजिए। अब बाईं नासिका छिद्र से लंबी गहरी सांस लीजिए। अब कनिष्ठिका और अनामिका से बाएं नासिका छिद्र को बंद कर दीजिए और दाहिने अंगूठे को हटा दीजिए और दाहिने नासिका छिद्र से सांस को बाहर निकालिए। तत्पश्चात दाहिने नासिका छिद्र से सांस को अंदर लीजिए और बाएं नासिका छिद्र से सांस को बाहर निकालिए। ये anulom vilom pranayama का एक अभ्यास पूर्ण होता है। ऐसे इसको कम से कम दस मिनट का नियमित अभ्यास करें।
दस बार इसको दोहराएं। प्रारंभ में आप सांस निकालने और छोड़ने का अनुपात एकदम बराबर होगा। यदि आप 10 सेकंड सांस को अंदर ले रहे हैं तो 10 सेकंड सांस को बाहर निकालें। धीरे धीरे कुछ समय के बाद, 15 दिन एक महीने के बाद आप सांस लेने और छोड़ने का अनुपात वन इस टू टू कर दें। यदि आप 10 सेकंड सांस को अंदर ले रहे हैं तो 20 सेकंड सांस को बाहर निकालेंगे। इस तरीके से यदि आप करते हैं तो आपको इसका बहुत लाभ मिलेगा। तो अब आप जान गए होंगे anulom vilom pranayama करने का सही तरीका। ये ध्यान देंगे आप, जब भी आप सांस को बाहर निकालेंगे वो बाईं नासिका छिद्र से ही बाहर निकाल के इस प्राणायाम को आप बंद करेंगे। ये सही तरीका है। तो अब आप जान गए होंगे एकदम सही तरीका। तो आप इसका नियमित अभ्यास करें, दीर्घायु जीवन जिएं, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। अब हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे मोटापा, ओबेसिटी को कैसे कंट्रोल किया जाए, क्योंकि ये सबसे बड़ी समस्या है। तो अगले वीडियो में आपको मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।